अगर आपने अब तक J4 E-Tech YouTube चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस रड़ बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को दबाना बिलकुल मत भूलेगा ताकि आपको मिलते नहीं वीडियो अपडेट सबसे पहले हलो दोस्तों मैं हूँ इमरान और आप देख रहे हैं J4 E-Tech just for entertainment and technology दोस्तों इंडिया में फाइनली एक जुलाई से जो है GST लागू हो चुका है जिसको लेके काफी सारे नहीं बोल सकते confusion है आज भी लोगों में कि क्या-क्या slab ठीक हमको slabs पता है कि 5, 12, 18, 18 slab है लेकिन किसमे क्या लगने वाला है GST किसमे कितना लगेगा specially अगर मैं बात करूँ तो जो हमारे छोटे मुटे जो businessman है जो SME चला रहे है तो उनको भी शायद बहुत ज्यादा confusion है कि हम GST number चली ठीक हमने GST number generate कर लिया लेकिन हम filing कैसे करेंगे, billing कैसे होगा तो यह सारे कुछ का solution है दोस्तो Reliance Jio लेकर आया है Reliance Jio GST starter kit करके जो Reliance ने अभी अभी जो है launch किया हुआ है तो यह वीडियो आखरी तक जरूर देखिएगा मैं आपको बताने वाला हूँ कि Reliance ने जो starter pack launch किया है इसमें आपको benefit क्या-क्या मिलता है और इसमें आपको क्या-क्या फाइदे मिलेंगे इस pack को लेने के तो यह सब कुछ आज मैं आपको इसको वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए देखते हैं दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं यापर मेरे mobile screen पे यहाँ पर देखिए आपको Jio GST में क्या-क्या मिलेगा तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या-क्या इसमें benefit मिलने वाले हैं तो जैसे दोस्तों पहला benefit है Jio GST जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर अलड़ी लिखा हुआ है जिसमें आपको free GSP and ASP service मिलेगी एक साल के लिए इसके बाद आपको इसमें mobile first solution मिलेगा जिसमें आपको कोई भी accounting या billing software की जरूत नहीं रहेगी और यह जो है आपकी purchase history को automatically आपको बता देगा हर रोज का इसके लोग दोस्तों इसमें digital life जैसे आप देखा है तो device and connectivity याने आपको यहाँ पर unlimited voice में call मिल रहा है चाहिए आप roaming में रहे हैं कहीं पर भी रहें प्लस 24 GB आपको data मिल रहा है साल भर के लिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल रहा है geo billing application याने scan and sale यहाँ पर आपको देखें simple to use mobile based billing application रहेगी यह तो यहाँ पर आपको कोई भी printer या computer की दरुत नहीं पड़ेगी यापका सब को जो है mobile पर generate हो जाएगा यहाँ पर आपको daily summary मिल जाएगी आपके GST compliance की प्लस आपको इसमें हर एक product का code मिल जाएगा tax code के साथ आपकी किस product में क्या कि आपको GST लगा है कितना GST लग रहा है उसके दोस्तों यहाँ पर M panel professionals यहाँ यहाँ पर इसमें काफी सारे professional आपके आसपस रहेंगे online available रहेंगे अगर आपको कोई भी problem आता है GST से related कि GST हम filing कैसे करें GST के लिए register कैसे करें या फिर किस product में कितना GST आपको नहीं समझ में आ रहा है तो इस सारे कुछ जो है आपको support जो है Reliance Jio provide करेगा दोस्तों अब बात करते हैं इसके price की तो यह इतना कुछ जो दोस्तों यह है आपको सब कुछ मिल जाता है सिर्फ one triple nine में यानि आपको pay करना है सिर्फ one triple nine rupees और इस सारे benefit आपको मिल जाएंगे तो जैसे कि इसमें आपको benefit exactly आपको जो मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ price wise तो दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं आप पर already इस पे मेरे मोबाइल स्क्रीन पे तो यहाँ पर देखे GST filing जो software रहेगा आपको एक साल के लिए free मिलेगा जिसकी कीमत 2000 यह उपर रहेगी उसके बाद उस जीओ 5 device आपको मिल जाता है फिर आपका data plan जो है 24 मेने का जैसे कीमत 1890 रुपे के असपास है देन जीओ बिलिंग application जैसे इसमें लिखा हुआ है 4999 का जो application है वो 4999 की cost है लेकिन आपको 1 year के लिए free मिलती है इसके लाब जोस्तों जीओ GST knowledge series आपको मिलती है यहाँ पर जिसके आपको कोई cost pay नहीं करना होता है तो यह सारे कुछ का कीमत यहाँ जैसे आप देख रहे हैं टोटल जो है 10,884 रुपीज है और यह सब कुछ आपको मिल जाता है 1999 यानि आपको सिर्फ जो है आपको जीओ 5 डिवाइस का पैसा पे करना है पाकी आपको कुछ भी पे करना है एक साल के लिए आपको यह सब कुछ complimentary मिलता है दोस्तो इसके बाद का process क्या रहेगा तो इसके बाद का process यह रहेगा कि आपको यह जीओ 5 जो device है आपको order करना होगा यह आपको घर बैठे आपके घर पे आज आएगा अगर आप यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं आप नीचे आप अपर ability लिखा हुआ है तो यहाँ पर आप अपना pin code डालके check कर लिजे कि आपको यह कितने दिर में deliver होगा और cash on delivery available है के नहीं जैसे मैं यहाँ पर नाखपुर में रहता हूँ तो यहाँ पर यह सब कुछ available है इसके बाद दोस्तों यह device आएगा तो इसके बाद हमको क्या करना है तो यह device जैसे आपको मिल जाता है इसके लिए दोस्तों सबसे important है आपको आधार card carry करना बहुत जरूरी है आधार card के बेना आपको SIM card नहीं मिलेगा तो आधा card आप carry करके आप लेके जाएए और SIM card आप activate करा सकते हैं उसके बाद दोस्तों next step क्या रहेगा तो next step यह रहेगा कि आपको geogst.com यह website यह पर login करना है और वहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर एक option दिख रहा है कि आप इसको register कर सकते हैं as a taxpayer और tax practitioner तो आप taxpayer में click कर दीजे taxpayer में आप जैसी click करेंगे taxpayer में sorry मैं player player बोल रहा हूँ taxpayer में आप जैसी click करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों एक form खोलेगा जहाँ पर create account में click कर सकते हैं और create account में click करने के बाद एक बहुत लंबा form रहेगा जिसको आपको भणना होगा पूरी detail तो आपका geogst taxpayer account जो है create हो जाएगा इसमें दोस्तों जो आपने geogst खरीदा है डिवाइस खरीदा है उसको भी इसके साथ register करना होता है यानि लिंक करना होता है तो simple जो number आपको मिलेगा geofi का आप इस पे उसको link कर सकते हैं तो दोस्तों सिफ आपको simple सा ये step follow करना है और ये step follow करने के बाद आपको आपका जो device है वो GST ready हो जाएगा और इसकी बाद आपको जो भी कुछ confusion है कभी आपको form बने में problem आ रहा है GST कितना लग रहा है उसमें problem आ रहा है या GST form बने में कुछ issue आ रहा है तो दोस्तों एक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद अगर आपने अब तक में चनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो जल्दी से राइब बन दबा के सब्स्राइब कर लीजिए मैं ऐसे आपके लिए कुछ good to know info, कुछ reviews और tips और tricks लाता रहता हूँ तक यहु और आपके लिए और आपके लिए